हेलो दोस्तों, मेरा नाम है लक्ष्मी और आप सभी लोगों का हमारे इस चैनल mamta mahalaxmi में स्वागत है। आज की इस video में उनके बारे में और उनकी बायोग्राफी जानेंगे जो भारत की प्रथम केंद्रीय मंत्री बनी थी और अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान की स्थापना में उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है, जिनका नाम है राजकुमारी अमृत कौर। राजकुमारी अमृत कौर जी का जन्म 2 फरवरी अठारह सौ नवासी में नवाबों का शहर लखनऊ में हुआ था। राजकुमारी अमृतकौर पंजाब की एक राजघराने से थी। देश के विभाजन से पहले अमृतकौर अंतरिम सरकार में केंद्रीय मंत्री थीं। राजकुमारी अमृतकौर एक महान समाज सुधारक और गांधीवादी थीं। अमृतकौर एक राजघराने से होते हुए भी उन्होंने देश की सेवा के लिए राजसी जीवन को छोड़ दिया था। उनके पिता राजा हरनाम सिंह और रानी हरनाम सिंह। आठ संतानों में से राजकुमारी अमृत कौर एकलौती बेटी थी और सात उनके बेटे थे। अमृतकौर ने इंग्लैंड के स्कूल शेरबान से अपनी शिक्षा पूरी की। अमृतकौर ने भौतिक सुविधाओं का त्याग कर mahatma gandhi के साथ देश हित कार्य में लग गईं और फिर साल 1934 में अमृतकौर हमेशा के लिए mahatma gandhi के आश्रम में चली गईं। उन्होंने दलितों के साथ हो रहे अन्याय के खिलाफ भी आवाज़ उठाई। नमक सत्याग्रह के दौरान भी दांडी मार्च में अमृतकौर गांधी जी के साथ थीं। अमृतकौर जब तक जीवित रहीं तब तक राज्यसभा की सदस्य के रूप में काम करती रहीं और साल उन्नीस सौ चौवन को तारीख 2 अक्टूबर को इन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। तो दोस्तों, आज की video में बस इतना ही। तो मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।